अभी आप लाइव देख रहे हैं, अभी हम इसी गांव में हैं, ग्राम धमौल पड़ता है, जिला नवादा पड़ता है। अभी आप देख रहे हैं, एक कहानी आप सुने होंगे, चोट तुझे लगे तो दर्द मुझे होता है, भाई भाई में अक्सर ये होता है। लेकिन आज उसी भाई ने भाई का जान ले लिया है। अभी मैं जिस गांव में हूँ, गांव धमौल पड़ता है और जिला नवादा पड़ता है। अभी हमारे साथ भोजपुरी के सुपरस्टार गुंजन सिंह जी यहाँ उपस्थित हुए हैं। एक चीज मैं आपको बता देता हूँ लाइव के माध्यम से कि बहुत ही दर्दनाक घटना सामने आया है। अभी आप देख सकते हैं कि पूरे ग्रामवासी यहाँ पे उपस्थित है, पीड़ित परिवार यहाँ पे उपस्थित है और गुंजन सिंह जी हमारे साथ है। जैसे ही इनको सूचना मिला, बाहर कहीं काम पे थे, लेकिन नवादा जिला के बारे में या कभी भी किसी क्षेत्र के बारे में जब भी सूचना इनको मिलता है, सबसे पहले अपना काम छोड़ के घटना स्थल पे पहुंच जाते हैं। अभी मैं एक चीज बताना चाहता हूं कि बहुत ही दर्दनाक घटना सामने आया है। बड़ा भाई अपने छोटे भाई जो कि मंझले भाई है, उनको चाकू से रेत रेत कर अपने ही घर में जान ले लेता है। अभी भ- भैया यहाँ पे उपस्थित है, मैं इनसे बात करूंगा। भैया, आपके क्षेत्र में हमेशा इस प्रकार का कहीं ना कहीं दर्दनाक घटना हो रहा है और ये घटना जो सामने आया है, क्या कहना चाहिएगा?
बहुत दुखित हैं इस घटना से और ऐसा भाई करता है ऐसा ऐसा तो हम नहीं सुने थे आज तक। बहुत दुख हो रहा है सुन करके कि एक भाई ने एक भाई को मार दिया और भाई भाई में प्रेम देखे थे, लेकिन ऐसा क्या दुश्मनी हो गया कि एक भाई को काट दिया। अभी एक फोटो देखे, बाप रे, देखा नहीं जा रहा है फोटो। कोई दिक्कत नहीं भाई, तो एकदम ऐसा लग रहा है कि अ, क्या होगा इनका बताइए। उस व्यक्ति के पत्नी है, माँ है, माँ को भी यहाँ चलाया है। कौन रख ले रहे चाकू चाकू रख ले रहे, छुरा।
और एक बेटी है भैया, ये छोटी बच्ची है और एक बच्चा और है, एक छोटा ये बच्चा है, इधर छोटा बच्चा है।
क्या होगा जीवन का, पूरा बर्बाद कर दिया।
और कहीं ना कहीं पूरे परिवार को मारने का साजिश रच रहा था वो। देख सकते हैं उनकी माँ है जो कि हाथ पे वार किया गया है, उनके भाई है, अ, उनके भी इधर दिखाइएगा, इधर आइएगा, देख सकते हैं उनके भाई है यहाँ गर्दन पे, इधर दिखाइएगा, इधर देख सकते हैं गर्दन पे और यहाँ कमर पे भी वार किया गया है। कहीं ना कहीं उनके मन में ये था कि पूरे परिवार को एक ही रात में खत्म कर दिया जाए। भाई से मैं अभी उनके भाई यहाँ पे हैं, उनके माता हैं और जो पीड़ित जिनका मौत हुआ है उनकी पत्नी और छोटे छोटे बच्चे यहाँ पे हैं। उनका मन में कहना था कि जो आप घर देख रहे हैं, एक छोटा सा ये परिवार का कुटिया है, पांच भाई थे और उनका कहना था कि पूरा जमीन जायदाद जो है सारा का सारा मेरे नाम पे लिख दो। उनके जो भाई है, मैं उन्हीं से बात करना चाहता हूँ, क्या उनका कहना था ये बताइए, आगे आ जाइए आप।
उ का उनका कहना था ने कि ज़मीन हम लिए हैं जो हमरा नाम से लिख दो तो ज़मीन तो मेरा माँ के नाम से था तो माँ को तो सबका हक बनता है ना।
यहाँ पे आइए। सबका हक होता है।
वो तो वो कहता था नहीं ज़मीन मेरा नाम से लिख दो नहीं तो भाग जाओ तुम लोग भाड़ा पर रहो।
अच्छा, आप लोग कितने भाई हैं?
हम लोग छः भाई पढ़ते हैं।
छह भाई हैं।
जी।
अच्छा, जिनका मौत हुआ है, जिन चाकू से मतलब जो हत्या किया गया है, आपको आपके आप लोग के साथ पहले भी इस प्रकार का घटना होता था कि अचानक इस प्रकार का घटना हुआ?
नहीं नहीं हमेशा लड़ाई झगड़ा करता था तो धमकी देता था कि मार देंगे तो हम लोग विश्वास नहीं किए कि भाई भाई को कैसे मारेगा और अंत में घटना कर ही दिया।
आप सोच सकते हैं कि कितना बड़ा घटना ई नवादा जिला में सामने आया है कि भाई भाई का दुश्मन बन गया है। भैया आप अभी आए तो उच्च पदाधिकारी से आप बात करके मतलब इंसाफ क्या आप दिलाइएगा?
हम तो यही कहेंगे ना कि वो बाहर ना निकले, नहीं तो फिर आके कह रहा है, सुने हैं अभी इन लोग कह रहे थे कि फिर मारेंगे। इतना मतलब क्या हो रहा है ये? एक परिवार है, सबको लेकर के चलना था, चाहिए था। यहाँ पे भाईचारा के रूप में रहना चाहिए। एक तो पूरे परिवार को ख़त्म कर दिया, ये बेचारी कैसे जिएगी पूरे जीवन? छोटा छोटा बच्चा है, एक छोटा बच्चा इधर है, दो दो बच्चा है, माँ को भी मारने का कोशिश किया है।
इधर बेटा भी एगो है।
हम तो कह रहे थे उसको मारना चाहिए था, वो तो वही समय में क्या हम कहें, इतना गुस्सा आता है मुझे।
प्रशासन से ये भी कह रहा था कि दो घंटा का मोहलत दीजिए। प्रशासन से जेल में कह रहे थे नवादा की दो घंटा का मोहलत दीजिएगा, हम दो चार मर्डर और करके आएँगे।
समझ सकते हैं कि कितना बड़ा ये कहानी है। जब जेल में पुलिस पकड़ के ले गई, उस समय भी पुलिस प्रशासन के सामने वो कह रहे थे कि मुझे दो घंटा का मोहलत दिया जाए, उसके बाद मैं पूरे परिवार को खत्म कर दूंगा। सोच सकते हैं कहीं ना कहीं पति पत्नी का दोनों का बहुत बड़ा साजिश है, जो कि अपने ही भाई को जान से मार दिया गया और पूरे परिवार को चाकू से वार किया गया है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, धमौल नवादा जिला का ये कहानी है। और इस घटना को जैसे ही वो अंजाम दिया, अंजाम देने के बाद लोगों ने स्थानीय पुलिस प्रशासन को सूचना दिया। उसके बाद अभी वो दोनों पुलिस के हिरासत में है। देख सकते हैं आप लाइव में कि उनकी पत्नी है कि चेहरा पे किस प्रकार से मासूमियत छाया हुआ है। एक पति को चला जाना जिसका छोटा-छोटा बच्चा रहेगा। और एक कहानी उनका और निकल के आ रहा है कि बहुत बड़ी घटना का वो अंजाम बहुत पहले कहीं और दे चुके थे। लाइव के माध्यम से मैं सरकार से भी एक चीज कहना चाहता हूं, ऐसे ऐसे अपराधियों के ऊपर कड़ी नजर रखा जाए और जेल में ही उनको सड़ाया जाए। अभी Gunjan Singh जी यहाँ पे उपस्थित है। भैया इनका परिवार तो खत्म हो गया, लेकिन पांच पांच गो भाई, ये मतलब एक भाई तो चला गया, छह भाई में एक भाई चला गया, एक भाई जो इस प्रकार से काम किया है जेल में है, चार भाई अभी घर में है। उन चारों के लिए आपके तरफ से क्या आश्वासन रहेगा?
हमारे तरफ से आर्थिक मदद भी रहेगा अभी, और उसके बावजूद वो अब भाई नहीं है, वो अपराधी है।
जी कसाई है।
हाँ कसाई है। तो उसको अब भाई कैसे मानेंगे जब एक भाई को मार दिया? तो भाई के गिनती में पांचे भाई इन लोग हैं, चारे भाई है।
चा, चारे भाई चारे भाई। एगो चले गए उसको भी जीवन में हाथ धो दिया।
ये वो तो चले गए तो उनको जोड़िए, वो तो हैं ही, पांच भाई आप लोग थे, एक भाई को छोड़ दो, वो अपराधी है। हम लोग भी बात करेंगे ऊपर कि वो जेल से बाहर ना आए, क्योंकि आकर के यहाँ फिर ये सब कर सकता है।
तो सरकार से गुहार लगाएँगे।
जो आदमी कैसे हम एक चींटी को आदमी मार नहीं पाता है, और बताइए कि भाई को मार दिया और रात में बताओ इस ये साथ में ही मतलब थी उस और पता नहीं चला।
अच्छा, एक चीज आप बताइएगा कि आपसे आखिरी बात उनसे कब हुई थी?
किससे?
आपके जो पति हैं।
रात को।
रात को आप दोनों मतलब एक ही साथ थे या फिर अलग अलग थे?
हाँ हाँ। नहीं दोनों एक ही साथ खाना।
आपको उस समय पता नहीं चला?
नहीं जब पैर छटपटाने लगा न तो हम उठे न तो मेरा घर में एक खस्सी था तो हम सोचे वही आ गया।
हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा।
तो उठे जब खड़ी हुए तब चाकू उसका गला पे भोंक रहा था। तब हम अपने आँख से देखे दोनों बाबू को उठाए छत पे से चिल्लाते हुए आए।
अच्छा, और आप अपने आँख से देखें?
तो मेरी सास और ये कहाँ गया वो दो मेरा दोनों देवर यहाँ कल पे आके चापाकल पे आके खड़ी हो गया। बोला क्या हुआ क्या हुआ? हम बोले भैया को मार दिया भैया को मार दिया। हम दोनों बाबू को लेके बरंडा पे चले गए और मेरे पीछे दौड़ल तुरते चाकू लेके चले आए तो ये सब पकड़ धकड़।
आपके ऊपर भी वार किया?
नहीं पहले उसी को भोग रहा था।
अच्छा, उसी को।
हम दोनों उसको छुड़ाए नहीं दोनों बाबू को लेके दौड़ल नीचे चले आए। नीचे आए तो मम्मी उम्मी।
इन पे भी वार करता हो।
देख लीजिए, एक पत्नी की सबसे दर्द भरी कहानी है, अपने पति के मतलब आँख के अपने आँख के सामने अप, अपने पति का मौत देखी है। जब ये छत पे दोनों पति पत्नी जब सो रहे थे उस समय उसका भाई इस प्रकार से मर्डर किया है, इस प्रकार से गला रेता है कि बगल में सोई पत्नी को भी पता नहीं चला। लेकिन जब उनका उनका पैर छटपटाया उसके बाद इन्होंने देखा तो उनके गला में चाकू से वार किया हुआ था। इन्होंने अपने दोनों बच्चों को बचाया और पूरे परिवार के साथ नीचे आया। भैया एक चीज़ बताइएगा कि पूरे परिवार तो मतलब अभी पूरे दुखी का माहौल है, कड़ी से कड़ी सजा आपके द्वारा मतलब क्या मतलब बात रहेगा, मतलब सरकार के द्वारा या कानून से आप क्या कहिएगा?
उसको हम तो यही कहेंगे कि कड़ी
इनका भाई का कहना है कि वो जेल से हमेशा के लिए जेल में रहे, जेल से बाहर ना निकले।
हम सरकार से गुहार से करते हैं कि वो फांसी की सजा हो जाए तो हम लोग लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि वो धमकी बार बार देता है, जेल से भी कहता है कि छूटेंगे तो सबको काट देंगे।
हाँ उम्र कैद हो।
तो सरकार से यही गुहार लगाते हैं कि उसको फांसी हो जाए, पति पत्नी दोनों को, इसलिए कि पति से ज़्यादा उसका हाथ पत्नी का है, क्योंकि जब कोई भी लड़ाई झगड़ा होता था तो वो बार बार फ़ोन करता था पति को, उसका आता था कि भाई ही अड़चन डालता है, भाई को मार दिया जाए ताकि सारा घर मेरा हो जाए। जी, हम यही सरकार से गुहार लगाते हैं।
चलिए फिर मैं अभी मिलता हूँ मिलता हूँ बात करता हूँ। धन्यवाद।